नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे नए वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ श्री गगनगिरी महाराज का मठ जो खोपोली में है। साथ ही मैं आपको दिखाने वाला हूँ श्री गगनगिरी महाराज कहाँ पे तपस्या करते थे और गगनगिरी महाराज मठ से ही पाँच मिनट की दूरी पर दो वाटरफॉल है, वो भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। ये वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है, तो आप वीडियो को पूरा देखिए, कुछ भी मिस मत कीजिए। आपको इस वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला है। जैसे ही आप अंदर जाएंगे तो आपको एक बात तुरंत समझ में आ जाएगी कि क्लीनलीनेस का इन्होंने बहुत ही अच्छा ध्यान रखा हुआ है। जैसे ही आप इस हॉल में एंटर करेंगे आपको दिखाई देगा कि सामने वाले पालने पे श्री गगनगिरी महाराज का एक फ़ोटो रखा हुआ है दर्शन के लिए। और इस साइड में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी दिखेगा आपको। ये पानी हमेशा बहुत ही ज़्यादा फ्लो में बहता रहता है। इसका एक वीडियो मैं आपको साइड में दिखा दूंगा, क्योंकि मैं जब पिछली बार यहाँ पे आया था तब यहाँ पे बहुत सारा पानी बह रहा था। उस टाइम का वीडियो मैं आपको यहाँ पे बाजू में दिखा दूंगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे। जैसे ही आप मंदिर में आगे बढ़ेंगे आपको एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा महसूस होगी। आपको यहाँ पे इतना रिलैक्स फील होने वाला है। आप कहीं पे भी बैठ के अपना ध्यान लगा सकते हैं, आप आपका जप कर सकते हैं, जिस भी भगवान का आप नाम स्मरण करते हैं वो आप यहाँ पे बैठ के कर सकते हैं। आपको मेडिटेशन जैसे करते हैं लोग वैसा फील होगा। मंदिर का प्रांगण इतना प्रसन्न लगता है, आप यहाँ पे ध्यान कर सकते हैं, आप यहाँ पे जप कर सकते हैं। आप अगर यहाँ पे जप करते हैं तो आपका मेडिटेशन हो जाएगा, आपको बहुत ही प्रसन्न फील होगा। तो आप ये ज़रूर वहाँ पे ट्राई कीजिए। मैंने भी ट्राई किया, मुझे भी बहुत ज़्यादा प्रसन्न यहाँ पे फील हुआ है। इस साइड आगे जाने के बाद में आपको एक शनि मंदिर दिखाई देगा, तो आप वहाँ पे जाके शनि मंदिर का भी दर्शन कर सकते हैं। मठ के अंदर ज़्यादा शूट नहीं कर सकते, कैमरा अलाउड नहीं है, इसलिए मैं श्री गगनगिरी महाराज की मूर्ति आपको नहीं दिखा सका। लेकिन ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये श्री गगनगिरी महाराज की ही मूर्ति है। यहाँ से आप दर्शन ले सकते हैं।
जैसे ही आपका दर्शन कंप्लीट होगा और आप बाहर जाएंगे तो यहाँ से आपको मंदिर का पूरा व्यू दिखाई देगा। मंदिर में रहने की भी व्यवस्था है, तो अगर आप यहाँ पे आते हैं और एक दिन के लिए स्टे कर रहे हैं तो यहाँ पे आप स्टे भी कर सकते हैं। स्वामी गगनगिरी महाराज एक भारतीय हिंदू संत और नाथ संप्रदाय, वह आधुनिक भारत के सबसे प्रभावशाली योगियों में से एक है। गगनगिरी महाराज विशेष रूप से अपनी जल तपस्या और गहन ध्यान प्रथाओं के लिए जाने जाते थे। उन्हें स्वयं आदि दत्तात्रेय का अवतार माना जाता था। स्वामी जी भारतीय साधुओं योगियों के बीच व्यापक रूप से पूजनीय व्यक्ति थे। तो इस रास्ते से आगे जाने के बाद में आपको गुफा के दर्शन हो गए। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। बारिश शुरू हो चुकी है, वातावरण बहुत ही अच्छा बन चुका है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आपको गुफा दिखाते हैं। गुफा का टाइमिंग मॉर्निंग आठ बजे से लेके दोपहर में एक बजे तक ही है। अगर आपको गुफा देखनी है तो उस हिसाब से आप प्लीज़ प्लान करके आइए। श्री गगनगिरी महाराज का जन्म श्रीपाद पाटनकर के रूप में महाराष्ट्र के सतारा जिले में पाटन में मांडोरे नाम के गांव में हुआ था। पाटनकर परिवार एक शाही परिवार है और चालुक्य वंश के प्रत्यक्ष वंशज है, जिन्होंने कभी दक्षिण और मध्य भारत के अधिकांश भाग पर शासन किया था। सात साल की छोटी उम्र में उन्होंने घर छोड़ दिया और नाथ संप्रदाय के एक मठ में चले गए जो शिराला में स्थित है। बहुत कम उम्र में ही उन्होंने संन्यास ले लिया था। सामने जो रोड आप देख रहे हैं, इसी रोड से हमें आगे बढ़ना है। इस रोड से आगे बढ़ने के बाद में हमें गुफा के दर्शन होने वाले हैं। थोड़ी सी चढ़ाई है लेकिन हम चढ़ लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मठवासी व्यवस्था में दीक्षित होने के बाद उन्होंने नाथ संप्रदाय के विभिन्न महंतों संतों के साथ यात्रा करना शुरू कर दिया। गगनगिरी महाराज एक प्रतिभाशाली बालक थे। उन्होंने बहुत ही कम उम्र में कई शास्त्रों, योग और विभिन्न तंत्रों के महारत हासिल कर लिए थे। उन्होंने नेपाल, भूटान, मानस सरोवर, गौरीशंकर, गोरखपुर, पशुपतिनाथ जैसे दूर दूर के स्थानों की यात्रा की। अंत में उन्होंने हिमाचल प्रदेश की गंगा घाटी से यात्रा की और बद्रिका आश्रम पहुंचे।
तो इन सीढ़ियों से आगे चढ़ते चढ़ते आप गुफा की तरफ जा सकते हैं। सामने देख सकते हैं आप, गुफा हमें दिख रही है। गुफा के अंदर बहुत सारे लोग तपस्या कर रहे थे और यहाँ पे भी एक स्वामी जी का मंदिर है। अगर आप इस मठ को मानसून में विजिट करेंगे और आप गुफा के भी दर्शन करने वाले हैं तो ऊपर चढ़ने के बाद में आपको ये व्यू दिखेगा जो बहुत ही सुंदर था और यहाँ पे बहुत ही प्रसन्न और अच्छा लग रहा था। गुफा की एंट्री जहाँ पे है वहीं पे एक वाटरफॉल भी है, तो वो वाटरफॉल भी आप एंजॉय कर सकते हैं। अभी वहाँ पे पानी नहीं है, लेकिन मानसून पूरा शुरू होने के बाद में यहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी आ जाएगा। गुफा से नीचे आने के बाद में लेफ्ट साइड में हमने शिव मंदिर में शिव भगवान के दर्शन किए और आगे हम हेलीपैड देखने चले गए। आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पे हेलीपैड क्यों है, तो चॉपर से बहुत सारे एक्टर्स, मंत्री और वीआईपीज़ यहाँ पे उतरते हैं, दर्शन करते हैं और फिर चॉपर से ही वापस चले जाते हैं। इससे उनका टाइम बचता है। तो यहाँ पे इन्होंने थोड़ी सी फार्मिंग भी की है मंदिर के मैनेजमेंट ने, जहाँ पे उन्होंने मैंगो, चीकू और सीताफल के पेड़ मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं, आप भी देख सकते हैं। तो मंदिर से हम आगे देखने वाले हैं दो वाटरफॉल, तो चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ पे मंदिर ख़त्म हो जाता है, तो चलिए मंदिर के बाहर चलते हैं और आपको दो वाटरफॉल मैं दिखाता हूँ। तो मंदिर से बाहर निकल के बाद तुरंत आपको एक राइट लेना है और राइट लेने के बाद में एक पुल क्रॉस करके आपको और एक राइट लेना है और उस रोड से आगे चलते जाना है। आपको उसी साइड बहुत सारे वाटरफॉल मिलेंगे, जिनमें से दो वाटरफॉल मैं आपको दिखाने वाला हूँ।